नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं सिक्स्थ ऑफ October 2023 के बारे में। 6 October 2023 का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है, आज के इस दिन में कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आज के दिन को बहुत ज्यादा अच्छा बनाना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के दिन का मैसेज ऑफ द डे क्या है। देखिए, हम सभी को अपनी लाइफ का और अपनी लाइफ को देखने का नजरिया थोड़ा सा बदलना चाहिए। ये समय बदलाव का है और बदलाव के साथ साथ shift towards to the positivity, shift towards to the happiness, ये एक मंत्र हम सभी को अपने जीवन में उतार लेना चाहिए। काफी बार मैंने महसूस किया है, जिन जिन लोगों से मिलता हूं, बातचीत करता हूं, तो मैंने काफी बार महसूस किया है कि हम सभी अपने आसपास नेगेटिविटी का एक ऐसा आवरण बना देते हैं कि हम पॉजिटिव चीजों को देख नहीं पाते, समझ नहीं पाते और छोटी और छोटी आसान आसान चीजों को भी हम सभी बहुत ज्यादा मुश्किल बना देते हैं और जिसकी वजह से हमारी लाइफ हमें बर्डन लगने लग जाती है, हमें बहुत ज्यादा मुश्किल लगने लग जाती है। और फिर ऐसे समय में हम गलत डिसीजन लेने की कोशिश करते हैं और ज़्यादा उलझते जाते हैं और एक अच्छी खासी लाइफ को हम खराब कर देते हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आज, क्योंकि आज के दिन की कैलकुलेशंस बहुत अच्छी हैं, इस वजह से आज ही अपने जीवन में ये प्रण ले लीजिए कि मैं अपनी लाइफ को हैप्पीनेस के साथ देखने की कोशिश करूंगा। डजेंट मैटर कि कितना टेंशन है, कितना तनाव है, कितनी परेशानियां हैं, बट मैं अपनी लाइफ को हैप्पीनेस के साथ देखने की कोशिश करूंगा और मैं अपनी लाइफ को एक अच्छे तौर पर जीने की कोशिश करूंगा। बस इतना सा एक प्रयास शुरू कर दीजिए, लाइफ बदलना शुरू हो जाएगी। ट्रस्ट मी, एक छोटा सा और थोड़ा सा ट्रस्ट तो करके देखिए, आप खुद महसूस करेंगे और फिर मुझे लिखेंगे कि अच्छा हुआ कि ट्रस्ट कर लिया। बात करते हैं आज के दिन के बारे में। नंबर सिक्स आज के डेट का नंबर है और शुक्रवार का दिन है। छह नंबर जो है वो शुक्र का नंबर है और दिन की कैलकुलेशन के हिसाब से भी देखा जाए, शुक्रवार का दिन, शुक्र का दिन और शुक्रदेव की अभी भी ट्रांजिट के साथ आज के दिन की कैलकुलेशन भी और ज्यादा अच्छी बन जाती है। सो आज का दिन हैप्पीनेस का दिन है, आज का दिन प्रॉस्पेरिटी का दिन है, आज का दिन वेल्थ और मनी को अपने पास लाने का दिन है। इस वजह से आज का ये दिन आप सभी के लिए बहुत ज्यादा खूबसूरत दिन यहां पर बन जाता है। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आज के दिन को अच्छा बनाने का हर संभव प्रयास जरूर करिएगा, क्योंकि आज का दिन आपके जीवन में एक नए उजाले का काम करेगा, एक नई रोशनी का काम करेगा और आपको अच्छे रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा।
आज के दिन में आप सभी को कौन-कौन सी वैदिक Remedies करनी है ये आप नोट कर लीजिएगा प्लीज, ताकि आप सभी के लिए अच्छा रहे और दिन की शुरुआत ही आप सभी के लिए अच्छा रहे। आज जिस पानी से आप स्नान करते हैं उस पानी में इलायची के छिलके डाल दीजिएगा और उसके बाद उस पानी से स्नान करिएगा। इलायची पूरी नहीं डालनी है, इलायची के दाने अलग रख दीजिएगा, इलायची के छिलके पानी में मिला दीजिएगा और उस पानी से आप स्नान कर लीजिएगा। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज खाने में या चाय के साथ इलायची थोड़ी सी खा लीजिएगा या मिला दीजिएगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। एक फ्रेशनेस जो आपको देखने को मिलेगी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहेगी। आज अगर कोशिश हो पाए या अगर आप थोड़ा सा जल्दी उठ जाएं तो सनराइज मतलब कि उगता हुआ सूरज देखिएगा। जो सूरज बिल्कुल अंधेरे आकाश से बाहर आता है उसको देखने की कोशिश करिएगा, वो आपकी लाइफ को बहुत ज़्यादा अच्छा बनाता हुआ नजर आएगा। किस्मत रूठी हुई है तो उगते हुए सूरज के साथ वो किस्मत आपकी मनती हुए नजर आएगी और आपके काम आसान बनते हुए नजर आएंगे। आज कोशिश करिएगा कि अपोजिट सेक्स के साथ थोड़ा सा अच्छे से बिहेव करें। अगर आप मेल हैं तो फीमेल्स की तारीफ करें, उनके साथ अच्छे से बातचीत करें, उनके साथ अच्छा बिहेवियर रखिए। अगर आप मेल, आ, फीमेल हैं तो मेल्स के साथ अच्छे से बातचीत करें, उनके साथ एक अच्छा बिहेव करें, तो आपका समय थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा आता हुआ नजर आएगा। नई केमिस्ट्री को बनाने के लिए, नए रिश्तों को बनाने के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है और इसको बनाने के लिए आज चंदन का टीका अपने माथे पर जरूर लगाइएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज के दिन में किसी विशेष कार्य से घर से बाहर जाते हैं तो दही और चीनी खा करके ही बाहर निकलिएगा, इससे कामों में रुकावटें नहीं आएंगी और काम बहुत आसानी से बनते हुए नजर आएंगे। आज के दिन में आप सभी कोशिश करिएगा, अगर थोड़ा सा समय मिल जाए तो आटा लीजिएगा, आटे में चीनी मिलाइएगा और आटे और चीनी का मिश्रण, सूखा आटा गिला नहीं करना है, वाइट आटा, उसके अंदर चीनी मिला करके पेड़ पौधों के नीचे हल्का हल्का सा बिछा दीजिएगा या पीपल के पीपल के पेड़ के नीचे बिछा दीजिएगा। कीड़े मकोड़ों के खाने के लिए आप सभी काफी अच्छे रिजल्ट देख पाएंगे। इसके अलावा एक और विशेष उपाय, आज अगर पॉसिबल हो पाए तो किसी भी माता जी के मंदिर में जाइएगा, लक्ष्मी जी के मंदिर में, संतोषी माता के मंदिर में, या किसी भी माता को जिसको आप मानते हैं अपनी कुलदेवी के मंदिर में भी जा सकते हैं और लाल कलर के पुष्प, खासकर गुलाब के पुष्प अर्पित करिएगा। और अगर कोई मन्नत मांगनी है तो आज का दिन बहुत अच्छा है। एक नारियल और एक लाल कपड़ा लीजिएगा, माता के चरणों में अर्पित करिएगा और अपनी मन्नत मांग लीजिएगा और उसके बाद उस मन्नत के पूरी होने के चांसेस भी बढ़ेंगे। और इंतजार करिएगा, कोशिश करिएगा, जल्दी आपका काम बनता हुआ नजर आएगा। खासकर शादी के लिए या रिश्तों के लिए अगर रुकावट आ रही है तो आज के दिन का फायदा उठाइए और अपने रिश्तों को बनाने की कोशिश करिए, आपकी मनोकामना जल्द ही पूरी होते हुए नजर आएगी।
बात कर लेते हैं क्या है आज का अफर्मेशन जो आपके लिए रहेगा बेहद खास। नोट कर लीजिएगा please. I have the power to attract wealth and money into my life. I have the power to attract wealth and money into my life. And definitely वो वेल्थ, वो मनी, वो प्रॉस्पेरिटी आपकी लाइफ में आएगी अगर आप कोशिश करेंगे तो। आज के दिन का एंजल नंबर भी बहुत ज्यादा खास है, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का एंजल नंबर 335311, 335311। बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव, बहुत ही ज्यादा प्रॉस्पेरिटी वाला और बहुत ही ज्यादा सुकून देने वाला नंबर है। ट्रस्ट मी, आज कितना भी ज्यादा परेशान क्यों ना हो, बहुत ज्यादा मूड खराब क्यों ना हो, इस, इस नंबर को बिल्कुल शांत दिमाग के साथ कम से कम 3 बार और 7 बार, जितना बार आप चाहें रिकॉल कर लीजिएगा। कुछ ही सेकंड्स में बहुत अच्छी फीलिंग देखते हुए नजर आएंगे, बहुत अच्छा महसूस करते हुए नजर आएंगे और कुछ न कुछ इंडिकेशंस आपको मिलते हुए नजर आएंगे। ये प्रैक्टिकल है, करके देखिएगा, डेफिनेटली आपको अच्छा फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। आज अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। आने वाले साल में कई तरह की मनोकामनाएं आपकी पूरी हो सकती हैं। आने वाले साल में शादी अगर नहीं हुई तो जरूर हो सकती है, या प्रॉपर्टी अगर परचेज नहीं करी तो डेफिनेटली आप परचेज कर सकते हैं। इस तरह के योग बनते हैं। लीगल मैटर्स से थोड़ा सा बच के रहिएगा और अपनी मदर का थोड़ा सा हेल्थ का ध्यान रखिएगा, वहां पे उन्हें कहीं ना कहीं परेशानी देखने को मिल सकती है। अब बात कर लेते हैं यहां पर गोल्डन विश टाइम के बारे में। आज के दिन का महत्वपूर्ण समय आप सभी के लिए क्या रहेगा। एक और चीज यहां पर बता देता हूं, आज के दिन में किसी विशेष कार्य से अगर आप बाहर जाते हैं तो अपनी पसंद के कलर आप पहन सकते हैं, अपनी पसंद का या फिर कलरफुल मतलब कि मल्टीपल कलर्स आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा रेड एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, तो रेड और व्हाइट भी आप पहन सकते हैं, आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ आज शाम का समय 5 बजे से लेकर के 7 बजे तक का समय बहुत ही ज्यादा अच्छा समय है। 5 से 7 के बीच में कोई भी जरूरी काम अगर आप करना चाहें डेफिनेटली आप कर सकते हैं, आपको अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। एंड डेफिनेटली आप सभी का ये पूरा दिन बहुत ही ज्यादा शानदार जाता हुआ नजर आएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।